Hello friends, Rail Information YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे ticket cancellation charge इन 2022, यानी कि अगर आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो कितना पैसा आपका कटेगा, कितना रिफंड मिलेगा, साथ ही कितने देर पहले टिकट कैंसिल करने पे कितना पैसा कटता है, अगर आपके पास तत्काल टिकट है तो आप कैंसिल करेंगे तो कितना मिलेगा, यानी कि सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वेटिंग टिकट कैंसिल करने पे कितना पैसा कटता है, यदि ट्रेन ही कैंसिल हो जाए तो आपको कितना पैसा मिलेगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे, तो वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पर जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ वो है ई टिकट, यानी इलेक्ट्रॉनिक टिकट। जो काउंटर टिकट होते हैं उसके बारे में बात नहीं करेंगे, उसके बारे में किसी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास काउंटर टिकट है और अगर आप उसको कैंसिल करना चाहते हो तो कैसे कैंसिल करना है वो मैंने आपको बताया हुआ है वीडियो में, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। और कैंसिल करते वक्त ही आपको बता दिया जाएगा कितना पैसा आपको रिफंड मिलने वाला है यदि आप इस टिकट को कैंसिल करते हैं, तो उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि कितना पैसा आपको मिलेगा अगर आप टिकट कैंसिल करते हैं। तो देखिए, जो ई टिकट होते हैं उसको कैंसिल कर सकते हैं इंटरनेट और IRCTC के वेबसाइट पे। अब बात करते हैं कि कब टिकट कैंसिल किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए, टिकट आप कैंसिल कर सकते हैं जैसे कि चार्ट प्रिपरेशन से पहले तक आप टिकट कैंसिल कर सकते हैं, यानी जो ट्रेन खुलने का समय है उससे चार घंटे पहले। अब जैसे कि चार्ट कहाँ कहाँ पे प्रिपेयर होता है, हर एक स्टेशन पे चार्ट प्रिपरेशन नहीं होता है। अब मान लीजिए कि अगर आपका टिकट है यहाँ से, मान लीजिए कि दरभंगा से गोरखपुर का टिकट है, लेकिन लहेरियासराय में चार्ट प्रिपरेशन नहीं होता है, चार्ट प्रिपरेशन होता है दरभंगा में, तो हम दरभंगा में जो ट्रेन की टाइमिंग है उससे चार घंटा पहले जोड़ेंगे, यानी कि चार्ट प्रिपरेशन का टाइम, तो उससे चार घंटा पहले तक आप टिकट को कैंसिल कर सकते हैं। चार्ट बन जाने के बाद आप टिकट कैंसिल नहीं कर सकते। अगर आप कैंसिल करते हैं तो उस केस में आपको कोई भी रिफंड नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पर एक सिस्टम है टीडीआर का। टीडीआर क्या होता है वो मैं आपको बताऊँगा आगे वीडियो में। तो देखिए, अब यहाँ पर आता है कि ट्रेन को टिकट को कब कैंसिल कर सकते हैं। तो जैसे कि आप टिकट को IRCTC के वेबसाइट से कैंसिल कर सकते हैं। यदि आपने किसी एजेंट के थ्रू बुक करवाया है, किसी दुकान से टिकट लिया है, तो उस दुकान वाले को बोलकर आप टिकट को कैंसिल कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपको अपना टिकट कैंसिल करना है तो आप खुद ही टिकट को कैंसिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक रिजर्वेशन स्लिप। अब यहाँ पर कुछ लोगों का सवाल होगा कि यदि हम दो लोग हैं और उसमें से एक का टिकट कैंसिल करते हैं, एक का नहीं करते हैं, तो किससे रिफंड मिलेगा? उसकी जानकारी भी IRCTC के वेबसाइट पर दी गई है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन वीडियो को अगर आप लोग एंड तक देखेंगे तो टिकट कैंसिल करने से लेकर आपका कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहेगा।
तो अब बात करते हैं कि यदि आप उसमें से दो या तीन व्यक्ति का टिकट है लेकिन उसमें से एक का या दो का कैंसिल होता है, एक का कैंसिल नहीं होता है, तो उसको कैंसिल करने के बाद आपको फिर से दोबारा से टिकट को प्रिंट करना होगा सेपरेटली, यानी कि जो सिंगल जिसका टिकट कैंसिल नहीं हुआ है उसका टिकट अलग से प्रिंट करने का ऑप्शन दे दिया जाता है। तो उसको मैं आपको बता दिया हूँ, तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं कि कैसे किसी एक का टिकट कैंसिल करने के बाद बाकी दो लोगों का अगर कैंसिल नहीं होता है तो सेपरेटली आप उस टिकट को प्रिंट कर सकते हैं। Cancellation of e ticket before chart preparation of the train. अब यहाँ पर बात करते हैं कि कितना पैसा कटता है यदि आप टिकट को कैंसिल करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो टिकट कैंसिल करने पे आपका चार्ज कटेगा वो है यदि आप ट्रेन खुलने से 48 घंटे पहले अपना टिकट कैंसिल करते हैं। If confirm ticket is cancel more than 48 hour before the scheduled departure, यानी कि ट्रेन खुलने से 48 घंटे पहले आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो आपको दो सौ चालीस रुपये लगेगा फर्स्ट एसी में, यानी कि अगर आपका टिकट एसी फर्स्ट क्लास का है तो आपको दो सौ चालीस रुपये लगेंगे। उसके बाद दो सौ रुपये अगर लगेंगे यदि आपका टिकट एसी सेकंड क्लास का है। साथ ही यदि आपका एसी फर्स्ट सेकंड क्लास नहीं है, थर्ड क्लास का है, यानी एसी थ्री टायर का है, तो आपको एक सौ अस्सी रुपये कटेंगे। उसके बाद चेयर कार यानी कि एसी इकोनॉमी होता है, चेयर कार होता है, उसमें आपको एक सौ बीस रुपये कटेंगे। और उसके बाद स्लीपर का अगर आपके पास टिकट है तो साठ रुपये कटेगा सेकेंड क्लास के लिए, एक सौ बीस रुपये कटता है। यहाँ पर देखिए एसी एक सौ अस्सी कटता है एसी थ्री टायर के लिए, एसी चेयर कार और एसी थ्री इकोनॉमी के लिए। साथ ही एक सौ बीस रुपये स्लीपर के लिए कटता है, यानी कि अगर आपका टिकट जो है स्लीपर क्लास का है तो आपको एक सौ बीस रुपये कटेगा यदि आप अड़तालीस घंटे पहले टिकट कैंसिल करते हैं। अब यहाँ पर एक बात आपको और बताऊंगा, यदि आप सोच रहे हैं कि आपका टिकट ही एक सौ बीस रुपये का है तो क्या होगा, चलिए आगे इसके बारे में भी बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर है फॉर स्लीपर क्लास सिक्सटी, नहीं स्लीपर क्लास के लिए एक सौ बीस है और साठ रुपये सेकेंड क्लास, यानी जो सीटिंग यानी बैठने वाला जो सीट होता है उसका अगर आपके पास टिकट है तो आपको साठ रुपये देने पड़ेंगे। अब बात करते हैं cancellation charge as per passenger. If a confirm ticket is cancel within forty eight hours, यानी कि अड़तालीस घंटे के बाद और ट्रेन खुलने से बारह घंटे पहले, यानी कि ट्रेन खुलने से बारह घंटे पहले अगर आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो आपको यहाँ पर पैसा कितना कटेगा। देखिए ट्रेन खुलने से बारह घंटे पहले अगर आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो आपका पच्चीस परसेंट कट जाएगा। तो यहाँ पर आपका पच्चीस परसेंट कट जाएगा मिनिमम फ्लैट रेट जो मेंशन है उसके हिसाब से। उसके बाद बात करते हैं कि यदि ट्रेन खुलने के less than twelve hours and up to four hours, यानी कि ट्रेन खुलने से चार घंटा पहले बारह घंटे के बाद, आप समझ रहे हैं कि जैसे ट्रेन खुलने से चार घंटे पहले आप टिकट को कैंसिल करते हैं, पाँच घंटे छः घंटे यानी बारह घंटे तक में अगर आप कैंसिल करते हैं टिकट को, तो आपका जो ट्रेन है का जो यहाँ पर चार्ट प्रिपरेशन है, आप देखिए यहाँ पर चार्ट प्रिपरेशन से पहले आपको कैंसिल करना है तो इसमें आपको फिफ्टी परसेंट आपका मिनिमम cancellation charge लगेगा। Note the chart preparation time is the time for the chart preparation from the train originating originating station और from the previous chart preparation station. इसको ध्यान रखना है। जैसे कि आपको कैसे पता चलेगा कि किस किस स्टेशन पे चार्ट प्रिपरेशन होता है, तो उसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। लेकिन आप मान लीजिए कि जो जंक्शन होता है नॉर्मली, जो बड़े-बड़े स्टेशन होते हैं वहाँ पर चार्ट प्रिपरेशन होता है, जो छोटे स्टेशन होते हैं वहाँ पे चार्ट प्रिपरेशन नहीं होता है। तो आप एक अंदाज़ा लगाइए कि आपके जो प्रीवियस स्टेशन, जो जंक्शन है या बड़ा स्टेशन है, उसके हिसाब से आपको देखना है कि वहाँ पे चार्ट बनता है। तो चार्ट बनने से पहले अगर आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो आपको पचास परसेंट रुपये जो है पचास परसेंट कट जाएंगे। यदि आपका टिकट अठारह सौ का है तो आपको नौ सौ रुपया कट जाएगा, ठीक है, अगर आप चार घंटे पहले कैंसिल करते हैं, बारह घंटे के बाद और चार घंटे पहले। अगर आपका कोई भी कन्फ्यूज़न हो रहा है तो टेंशन नहीं लीजिए, आप लोग कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा कि आप लोग के कमेंट का रिप्लाई दूं। तत्काल टिकट के बारे में भी बात करेंगे कि यदि तत्काल टिकट है तो कैंसिल करने पे कितना रिफंड आएगा, ये सब बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए, cancellation of e ticket after the preparation of reservation chart, यानी कि क्या होगा अगर आप हम जो चार्ट बनने के बाद टिकट कैंसिल कर सकते हैं, करते हैं तो normal user e ticket can not be cancelled after the chart preparation, यानी कि चार्ट प्रिपरेशन के बाद टिकट कैंसिल नहीं किया जा सकता है। इन केस यदि ट्रेन कैंसिल हो जाता है, रूट चेंज हो जाता है, तो उस केस में आप टीडीआर फाइल कर सकते हैं। टीडीआर कैसे फाइल करना है उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो हमारे चैनल पर वो वीडियो अवेलेबल है, तो उसको आप देख लीजिए। No refund of fare shall be admissible on the ticket having confirm reservation in case of ticket is not cancelled और TDR not filled online up to four hours before the scheduled departure, यानी कि <clears throat> कोई भी पैसा नहीं मिलेगा यदि चार घंटे पहले टिकट को कैंसिल नहीं किया जाता या टीडीआर फाइल नहीं किया जाता है। उसके बाद टीडीआर तो आप फाइल बाद में भी कर सकते हैं। No refund of fare shall be admissible on RAC e ticket in case of ticket is not cancelled और TDR is not filed up, up to thirty minutes before the scheduled departure of the train. अब बात करते हैं यदि आपका टिकट, यानी कि आपका जो टिकट है वो आरएसी है, तो आरएसी टिकट को आप तीस मिनट पहले तक कैंसिल करते हैं तो ही आपको कुछ रिफंड मिलेगा। यदि तीस मिनट पहले तक कैंसिल नहीं करते तो आपका रिफंड नहीं मिलेगा। In case on a party e ticket और a family e ticket issued for travel more than one passenger, some passenger have confirm reservation and other are on RAC और waiting list. Full refund of fare less clearance shall be admissible और confirm passenger also subject to the condition that the ticket shall be cancelled online और, और online TDR shall be filed for all the passenger up to thirty minute before the scheduled departure of the train. तो यानी कि ये उन लोगों के लिए जो ज़्यादा यहाँ पर इसका मायने नहीं होता है, जैसे पार्टी टिकट है, फैमिली टिकट है, जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं, तो उसमें किसी का कंफर्म होता है, किसी का आरएसी होता है, किसी का वेटिंग होता है, तो उसके लिए ये बताया गया। अब बात करते हैं टीडीआर कैसे फाइल करना है। तो टीडीआर के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर एजेंट है तो एजेंट किस केस में टिकट को यहाँ पर कैंसिल करेंगे, कैसे वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई है, तो हम तो इंडिविजुअल के लिए बता रहे हैं। अब बात करते हैं तत्-, तत्काल टिकट के लिए, यानी कि अगर आपके पास तत्काल टिकट है तो आप क्या कर सकते हैं। अगर आपके पास कंफर्म तत्काल टिकट है तो आपको टिकट कैंसिल करने पे कोई भी पैसा नहीं मिलेगा। तो no refund will be granted on cancellation of confirm Tatkal tickets. For continuation cancellation and wait listed with Tatkal tickets cancellation charges will be deducted as per existing railway rules. Partial cancellation of Tatkal e ticket is allowed, यानी कि अब यहाँ पर ये है कि अगर तत्काल टिकट है तो उसमें किसी का एक का कंफर्म हो गया, एक का वेटिंग है, तो वेटिंग वाले लोग कैंसिल कर सकते हैं, उसको रिफंड मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पार्शियल कैंसिलेशन अलाउ है तत्काल टिकट में। अब यहाँ पर अब बात करते हैं यदि ट्रेन ही कैंसिल हो जाता है तो इस स्थिति में आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए अगर ट्रेन कैंसिल हो जाता है तब आपको यहाँ पर टीडीआर फाइल करना पड़ेगा। जैसे ट्रेन कैंसिल्ड है किसी कारण से हो सकता है, फ्लड, एक्सीडेंट या कोई खराबी के कारण से हो सकता है, तो ये चीज़ें अगर है तो आपको इसके लिए टीडीआर फाइल करना पड़ेगा। तो टीडीआर कैसे फाइल करना है, हाँ ट्रेन अगर पूरा पूरा कैंसिल होता है तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आपको टिकट कब मिल, कैसे मिलेगा, तो ticket cancelled within three days of the scheduled departure of the train in case of e ticket shall be such cancellation can be done by the customer through internet. तो यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यदि आपका ट्रेन कैंसिल हो जाता है किसी भी कारण से तो आप तीन दिन के अंदर टिकट को कैंसिल करके या टीडीआर फाइल करके अपना रिफंड ले सकते हैं तीन दिन के अंदर, यानी ट्रेन खुलने के तीन दिन के अंदर, ट्रेन खुलने से पहले नहीं, ट्रेन खुलने के तीन दिन तक आप जो है यहाँ पर रिफंड ले सकते हैं। तब आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे टिकट में कितना cancellation charge लगता है। अगर आपका कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप लोग हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट का रिप्लाई दिया जाए। मिलते हैं आप लोगों से।